नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel total Gyan में। दोस्तों, आचार्य चाणक्य जी कहते हैं, हिंदुस्तान दुनिया में एकमात्र ऐसा देश है जहां पर स्त्री को देवी का दर्जा दिया जाता है और माता लक्ष्मी का रूप माना जाता है। दोस्तों, चाणक्य जी कहते हैं, स्त्री किसी भी घर में खुशियां ला सकती है और स्त्री ही किसी भी घर को स्वर्ग या नरक बना सकती है। आपकी जानकारी के लिए मैं आपको बता दूं, एक स्त्री के अंदर ऐसे अनमोल गुण होते हैं जिनकी कोई कल्पना भी नहीं कर सकता। लेकिन आजकल पुरुषों से स्त्रियों से कहते हैं आप देवी हो, आप माता हो, और सोचते क्या है? यह सोचते हैं कि स्त्री हमारे पाँव की धूल है और कुछ नहीं। असल चरित्रहीन तो पुरुष है जिस स्त्री का मान भंग करते हैं और वह उन्हें दासी समझते हैं। ऐसे में आज हम आपको बताएंगे स्त्रियों की इज्जत ना करने वाला चरित्रहीन पुरुषों का क्या हाल होता है। दोस्तों, आज हम आपको बता दें कि दुनिया में किसी भी व्यक्ति को कोई अधिकार नहीं है कि वह किसी स्त्री का अपमान करे। शास्त्रों के अनुसार जहां नारी जाति का अपमान होता है वहां उसी समय मानवता शमशान हो जाती है, संसार बर्बादी का रूप ले लेता है। किसी भी व्यक्ति को बार बार स्त्री को किसी के कदमों में नहीं झुकाना चाहिए, इससे देवी का अपमान होता है। अगर आपको लगता है कि स्त्री को नीचा दिखाना उसकी विजय होगी तो आप गलत हैं। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, जो स्त्री का सम्मान ना कर सका वह अपने परिवार और धर्म का क्या सम्मान करेगा। आचार्य चाणक्य जी कहते हैं, स्त्री को गाली देने वाला पूरे संसार को गाली देने का समान होता है, क्योंकि स्त्री सर्वश्रेष्ठ मानी गई है। स्त्री जाति प्रकृति रूप है, इसका अपमान ठेस पहुंचाने के बराबर है। शास्त्र कहता है कि जब कोई पुरुष स्त्री को नीचा दिखाकर आगे बढ़ता है तो वह उसी समय नरक की ओर बढ़ता है। तो दोस्तों, आज की video में बस इतना ही। video पसंद आई तो video को लाइक करना और YouTube channel total Gyan पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें।